आइए सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद जी की लिखी हुई कहानी, प्रेरणा, मेरी यानी कि प्रशांत की आवाज़ में। मेरी कक्षा में सूर्य प्रकाश से ज़्यादा ऊधमी कोई लड़का न था, बल्कि यूँ कहो कि अध्यापन काल के दस वर्षों में मुझे ऐसी विषम प्रकृति का कोई शिष्य मिला ही नहीं था। कपट क्रीड़ा में उसकी जान बसती थी। अध्यापकों को बनाने और चिढ़ाने में, उद्योगी बालकों को छेड़ने और रुलाने में, इसी सब में उसको आनंद आता था। ऐसे ऐसे षड्यंत्र रचता था, ऐसे ऐसे फंदे डालता था, ऐसे ऐसे बंधन बांधता था कि देख करके आश्चर्य होता था। गिरोहबंदी में भी अभ्यस्त था। खुदाई फौजदारों की एक फौज बना करके रखी थी और उसके आतंक से शाला पर शासन किया करता था। मुख्य अधिष्ठाता की एक बार टल जाए, मगर क्या मजाल है कि कोई उसके हुक्म की अवज्ञा कर सके। स्कूल के चपरासी और अर्दली सभी उससे थर थर कांपा करते थे। एक बार यूँ हुआ कि इंस्पेक्टर का मुआयना होने वाला था। मुख्य अधिष्ठाता ने हुक्म दिया कि लड़के निर्दिष्ट समय से आधा घंटा पहले आ जाएँ। मतलब यह था कि लड़कों को मुआयने के बारे में कुछ ज़रूरी बातें बता दी जाएँ। मगर दस बज गए, इंस्पेक्टर साहब आकर के बैठ गए और मदरसे में एक लड़का भी नहीं था। ग्यारह बजे सारे छात्र इस तरह से निकल पड़े जैसे कि कोई पिंजरा खाली कर दिया हो। इंस्पेक्टर साहब ने कैफियत में लिखा कि डिसिप्लिन बहुत खराब है। प्रिंसिपल साहब की किरकिरी हुई, अध्यापक बदनाम हुए और यह सारी शरारत सूर्य प्रकाश ने की थी। मगर बहुत पूछताछ करने के बाद भी किसी ने सूर्य प्रकाश का नाम तक नहीं लिया। मुझे अपनी संचालन विधि पर वैसे तो गर्व था। ट्रेनिंग कॉलेज में इस विषय में मैंने ख्याति प्राप्त की हुई थी। मगर यहाँ मेरा सारा संचालन जैसे मूर्छा खा गया। कुछ अकल ही काम न करती थी कि इस शैतान को कैसे सन्मार्ग पर लाया जाए। कई बार अध्यापकों की बैठक हुई, पर वह गिरह न खुली। नई शिक्षा विधि के अनुसार मैं दंड नीति का पक्षपाती न था, मगर यहाँ हम इस नीति से केवल इसलिए विरक्त थे कि कहीं उपचार से यह रोग और भी असाध्य न हो जाए। सूर्यप्रकाश को स्कूल से निकाल देने का प्रस्ताव भी किया गया, पर इसे अपनी ही अयोग्यता का प्रमाण समझ करके हम इस नीति का व्यवहार करने का साहस न कर सके। बीस बाईस अनुभवी और शिक्षा शास्त्र के आचार्य एक बारह तेरह साल के उद्दंड बालक का सुधार न कर सके। यह विचार ही बहुत निराशाजनक था।
यूँ तो सारा स्कूल ही त्राही त्राही किया करता था, मगर सबसे ज़्यादा संकट में मैं था, क्योंकि वह मेरी ही कक्षा का छात्र था और उसकी शरारतों का कुफल मुझे ही भोगना पड़ता था। मैं स्कूल आता तो हरदम यही खटका लगा रहता था कि देखें आज क्या नई विपत्ति आती है। एक दिन मैंने अपनी मेज की दराज खोली तो उसमें से एक बड़ा सा मेंढक निकला। मैं चौंक करके पीछे हटा तो क्लास में एक शोर सा हो गया। उसकी ओर सरोष नेत्रों से देखकर मैं रह गया। सारा घंटा उपदेश में बीत गया और वह पट्ठा सर झुकाए नीचे मुस्कुरा रहा था। मुझे आश्चर्य होता था कि यह कैसे नीची कक्षाओं में पास हो गया। एक दिन मैंने उसे गुस्से से कहा, तुम इस कक्षा में उम्र भर पास नहीं हो सकते। सूर्य प्रकाश ने अविचलित भाव से कहा, आप मेरे पास होने की चिंता न कीजिए, मैं हमेशा पास हुआ हूँ और आगे भी हो जाऊँगा। असंभव असंभव संभव हो जाएगा। मैं आश्चर्य से उसका चेहरा देखने लगा। जहीन से जहीन लड़का भी अपनी सफलता का दावा इतने निर्विवाद रूप से नहीं कर सकता था। मैंने सोचा कि वह प्रश्न पत्र उड़ा लेता होगा। मैंने प्रतिज्ञा की कि अब की इसकी एक चाल भी न चलने दूँगा। देखता हूँ कि कितने दिन इस कक्षा में पड़ा रहता है। आप ही घबरा करके निकल जाएगा। वार्षिक परीक्षा के अवसर पर मैंने असाधारण देखभाल से काम लिया। मगर जब सूर्य प्रकाश का उत्तर पत्र देखा तो मेरे विस्मय की सीमा न रही। मेरे दो पर्चे थे। दोनों ही में उसके नंबर कक्षा में सबसे अधिक थे। मुझे खूब मालूम था कि वह मेरे किसी भी पर्चे का कोई भी प्रश्न हल नहीं कर सकता। मैं इसे सिद्ध भी कर सकता था, मगर उसके उत्तर पत्रों का मैं क्या करता? लिपि में भी कोई ऐसा भेद नहीं था कि जो संदेह उत्पन्न कर सकता। मैंने प्रिंसिपल से जाकर के कहा तो वो भी चकरा गए। मगर उन्हें भी जानबूझ करके मक्खी निकलनी पड़ी। मैं कदाचित स्वभाव से ही निराशावादी हूँ। अन्य अध्यापकों को सूर्य प्रकाश के विषय में जरा भी चिंतित नहीं पाता था। मानो ऐसे लड़कों का स्कूल में आना कोई बड़ी बात नहीं थी। मगर मेरे लिए यह एक विकट रहस्य था। अगर यही ढंग रहे तो एक दिन या तो यह जेल में होगा या फिर पागल खाने में। खैर, उसी साल मेरा तबादला हो गया। यद्यपि यहाँ की जलवायु मेरे अनुकूल थी, प्रिंसिपल और अन्य अध्यापकों से भी मैत्री हो गई थी, मगर मैं अपने तबादले से खुश हुआ, क्योंकि सूर्यप्रकाश मेरे मार्ग का कांटा नहीं रहेगा। लड़कों ने मुझे विदाई की दावत दी और सबके सब स्टेशन तक पहुँचाने के लिए आए।
उस वक्त भी लड़के आँखों में आँसू भरे हुए थे। मैं भी अपने आंसुओं को रोक ना सका। सहसा मेरी निगाह सूर्य प्रकाश पर पड़ी, जो कि सबसे पीछे लज्जित सा खड़ा हुआ था। मुझे ऐसा मालूम हुआ कि उसकी आँखें भी भीगी हुई थी। मेरा जी बार बार चाहता था कि चलते चलते उसे दो चार बातें कर लूँ। शायद वह भी मुझसे कुछ कहना चाहता था, मगर ना मैंने कोई बात की और ना ही उसने। हालाँकि मुझे बहुत दिनों तक इसका खेद भी रहा। उसकी झिझक तो क्षमा के योग्य थी, पर मेरा अवरोध अक्षम्य था। संभव था कि उस करुणा और ग्लानि की दशा में मेरी दो चार निष्कपट बातें उसके दिल पर कोई असर कर जाती, मगर इन्हीं खोए हुए अवसरों का नाम तो जीवन है। गाड़ी मंद गति से चली। लड़के कई कदम तक उसके साथ में दौड़े। मैं खिड़की के बाहर सर निकाल करके खड़ा था। कुछ देर मुझे उनके हिलते हुए रूमाल नज़र आए और फिर वे रेखाएँ आकाश में विलीन हो गईं। मगर एक अल्पकाय मूर्ति अब भी प्लेटफॉर्म पर खड़ी हुई थी। मैंने अनुमान किया कि वह सूर्य प्रकाश ही है। उस समय मेरा हृदय किसी विकल कैदी की भांति घृणा, मालिन्य और उदासीनता के बंधनों को तोड़ तोड़ करके उससे गले मिलने के लिए तड़प उठा। लेकिन नए स्थान की नई चिंताओं ने बहुत जल्द ही मुझे अपनी ओर आकर्षित कर लिया। पिछले दिनों की याद एक हसरत बनकर के रह गई। न किसी का कोई खत आया और ना ही मैंने कोई खत लिखा। शायद दुनिया का यही दस्तूर है। वर्षा के बाद में वर्षा की हरियाली कितने दिन रहती है। संयोग से मुझे इंग्लैंड में विद्याभ्यास करने का अवसर मिल गया। वहाँ तीन साल लग गए। वहाँ से लौटा तो एक कॉलेज का प्रिंसिपल बना दिया गया। यह सिद्धि मेरे लिए बिल्कुल आशातीत थी। मेरी भावना स्वप्न में भी इतनी दूर न उड़ी थी, किंतु पदलिप्सा अब किसी और भी ऊँची डाली का आश्रय लेना चाहती थी। मैंने शिक्षा मंत्री से रब्त जब्त पैदा की। मंत्री महोदय मुझ पर कृपा रखते थे, मगर वास्तव में शिक्षा के मौलिक सिद्धांतों का उन्हें कोई भी ज्ञान नहीं था। मुझे पाकर के उन्होंने अपना सारा भार मेरे ही ऊपर डाल दिया। घोड़े पर वह सवार थे, लेकिन लगाम मेरे हाथ में थी। फल यही हुआ कि उनके राजनैतिक विपक्षियों से मेरा विरोध होने लगा।
मुझ पर जाबजा आक्रमण होने लगे। मैं सिद्धांत रूप से अनिवार्य शिक्षा का विरोधी हूँ। मेरा विचार है कि हर एक मनुष्य की उन विषयों में ज़्यादा स्वाधीनता होनी चाहिए, जिनका कि उससे निज रूप में संबंध है। मेरा विचार है कि यूरोप में अनिवार्य शिक्षा की ज़रूरत है, भारत में नहीं है। भौतिकता पश्चिमी सभ्यता का मूल तत्व है। वहाँ किसी काम की प्रेरणा आर्थिक लाभ के आधार पर होती है। ज़िंदगी की ज़रूरत ज़्यादा है, इसलिए जीवन संग्राम भी अधिक भीषण है। माता पिता भोग के दास होकर के बच्चों को जल्द से जल्द कुछ कमाने पर मजबूर किया करते हैं। इसकी जगह कि वह मद का त्याग करके एक शिलिंग रोज बचत कर लें, वे अपने कमसिन बच्चों को एक शिलिंग की मजदूरी करने के लिए दबाएँगे। भारतीय जीवन में सात्विक सरलता है। हम उस वक्त तक अपने बच्चों से मजदूरी नहीं कराते जब तक कि परिस्थितियाँ हमें विवश न कर दें। दरिद्र से दरिद्र हिंदुस्तानी मजदूर भी शिक्षा के उपकारों का कायल है। उसके मन में यह अभिलाषा होती है कि मेरा बच्चा चार अक्षर पढ़ जाए। इसलिए नहीं कि उसे कोई अधिकार मिल जाएगा, बल्कि केवल इसलिए कि विद्या मानवीय शील का एक श्रृंगार है। अगर यह जानकर के भी अपने बच्चे को मदरसे नहीं भेजता तो फिर समझ लेना चाहिए कि वह मजबूर है। ऐसी दशा में उस पर कानून का प्रहार करना मेरी दृष्टि में तो न्याय संगत नहीं। इसके सिवाय मेरे विचारों में अभी हमारे देश में योग्य शिक्षकों का भी अभाव है। अर्धशिक्षित और अल्प वेतन पाने वाले अध्यापकों से आप यह आशा नहीं रख सकते कि वह कोई ऊँचा आदर्श आपके सामने रख पाएगा। अधिक से अधिक इतना ही होगा कि चार पाँच वर्ष में बालक को अक्षर ज्ञान हो जाएगा। मैं इसे पर्वत खोद करके चूहिया निकालने के तुल्य समझता हूँ। वयस्कता प्राप्त हो जाने पर यह मसला एक महीने में आसानी से तय किया जा सकता है। मैं अनुभव से कह सकता हूँ कि युवावस्था में हम जितना ज्ञान एक महीने में प्राप्त कर सकते हैं, उतना बाल्यावस्था में तीन साल में भी नहीं कर सकते। फिर खामखा बच्चों को मदरसे में कैद करने से लाभ क्या है? मदरसे के बाहर में रह करके उसे स्वच्छ वायु तो मिलती है, प्राकृतिक अनुभव तो होते हैं। पाठशाला में बंद करके तो आप उसके मानसिक और शारीरिक दोनों ही विधानों को जड़ से काट देते हैं। इसलिए जब प्रांतीय व्यवस्थापक सभा में अनिवार्य शिक्षा का प्रस्ताव पेश हुआ तो मेरी प्रेरणा से मिनिस्टर साहब ने उसका विरोध किया और नतीजा यह हुआ कि प्रस्ताव अस्वीकृत हो गया। फिर क्या था? मिनिस्टर साहब की और मेरी वह ले दे शुरू हुई कि अब कुछ ना पूछे।
व्यक्तिगत आक्षेप किए जाने लगे। मैं गरीब का बीवी था, मुझे ही सबकी भाभी बनना पड़ा। मुझे देशद्रोही, उन्नति का शत्रु और नौकरशाही का गुलाम कहा गया। मेरे कॉलेज में जरा भी कोई बात होती तो काउंसिल में मुझ पर ही वर्षा होने लगती। मैंने एक चपरासी को नौकरी से निकाल दिया। सारी काउंसिल पंजे झाड़ करके मेरे पीछे पड़ गई। आखिर मिनिस्टर साहब को मजबूर होकर के उस चपरासी को बहाल करना पड़ा। यह अपमान मेरे लिए असह्य था। शायद कोई भी इसे सहन नहीं कर सकता था। मिनिस्टर साहब से मुझे कोई शिकायत नहीं, वो तो बेचारे मजबूर थे। हाँ, इस वातावरण में काम करना मेरे लिए दुसाध्य हो गया था। मुझे अपने कॉलेज के आंतरिक संगठन का भी अधिकार नहीं। अमुक क्यों नहीं परीक्षा में भेजा गया? अमुक के बदले अमुक को क्यों नहीं छात्रवृत्ति दी गई? अमुक अध्यापक को अमुक कक्षा क्यों नहीं दी जाती? इस तरह के सारहीन आक्षेपों ने मेरी नाक में दम कर दिया था। इस नई चोट ने कमर तोड़ दी। मैंने इस्तीफा दे दिया। मुझे मिनिस्टर साहब से इतनी आशा अवश्य थी कि वह कम से कम इस विषय में न्यायपरायणता से काम लेंगे। मगर उन्होंने न्याय की जगह नीति को मान्य समझा और मुझे कई सालों की भक्ति का यही फल मिला कि मैं पद से च्युत कर दिया गया। संसार का ऐसा कटु अनुभव मुझे अब तक न हुआ था। ग्रह भी कुछ बुरे ही आ गए थे। उन्हीं दिनों पत्नी का भी देहांत हो गया। अंतिम दर्शन भी न कर सका। संध्या समय नदी तट पर सैर करने गया था। वह कुछ अस्वस्थ थी। लौटा तो उनकी लाश मिली। कदाचित उनके हृदय की गति बंद हो गई थी। इस आघात ने तो मेरी कमर ही तोड़ दी। माता के प्रसाद और आशीर्वाद से बड़े बड़े महान पुरुष कृतार्थ हो गए। मैं जो कुछ भी हुआ, पत्नी के प्रसाद से और आशीर्वाद से ही हुआ। वह मेरे भाग्य की विधात्री थी। कितना अलौकिक त्याग था, कितना विशाल धैर्य, उनके माधुर्य में तीक्ष्णता का नाम भी न था। मुझे याद नहीं आता कि मैंने कभी उनकी भ्रकुटी संकुचित देखी हो। वह निराश होना तो जानती ही नहीं थी। मैं कई बार सख्त बीमार पड़ा हूँ। वैद्य निराश हो गए, पर वह अपने धैर्य और शांति से अणुमात्र भी विचलित नहीं हुई। उन्हें विश्वास था कि मैं अपने पति के जीवन काल में मरूँगी, और हुआ भी यही। मैं जीवन में अब तक उन्हीं के सहारे खड़ा हुआ था। अब जब वह अवलंब ही न रहा तो जीवन कहाँ रहता? खाने और सोने का नाम तो जीवन नहीं है। जीवन नाम है हमेशा आगे बढ़ते रहने की लगन का। यह लगन गायब हो गई। मैं संसार से विरक्त हो गया और एकांतवास में जीवन व्यतीत करने लगा। एक छोटे से गाँव में जा बसा।
चारों तरफ़ ऊँचे ऊँचे टीले थे। एक ओर गंगा बहा करती थी। मैंने नदी के किनारे एक छोटा सा घर बना लिया और उसी में मैं रहने लगा। मगर काम करना तो मानवीय स्वभाव है। बेकारी में जीवन कैसे कटता? मैंने एक छोटी सी पाठशाला खोल ली। एक वृक्ष की छांव में ही गाँव के लड़के जमा करके मैंने पढ़ाना शुरू कर दिया। उसकी यहाँ इतनी ख्याति हो गई कि आसपास के गाँव के छात्र भी आने लगे। एक दिन मैं अपनी कक्षा को पढ़ा रहा था कि पाठशाला के पास में एक मोटर आकर के रुकी और उसमें से ज़िले के डिप्टी कमिश्नर साहब उतर पड़े। मैं उस समय केवल कुर्ता और धोती ही पहने हुए था। इस वेश में एक हाकिम से मिलते हुए मुझे शर्म आ रही थी। डिप्टी कमिश्नर मेरे समीप आए और मैंने झेपते हुए उनके सामने अपना हाथ बढ़ाया। वह मुझसे हाथ मिलाने के बदले मेरे पैरों की ओर झुक गए और उन पर सर रख दिया। मैं कुछ ऐसा सिटपिटा गया कि मेरे मुँह से एक शब्द भी ना निकला। मैं अंग्रेज़ी बहुत अच्छी तरह से लिखता हूँ। दर्शन शास्त्र का भी मैं आचार्य हूँ व्याख्यान भी अच्छे दे लेता हूँ, मगर इन गुणों में एक भी श्रद्धा के योग्य तो नहीं है। श्रद्धा तो ज्ञानियों और साधुओं के ही अधिकार की वस्तु है। अगर मैं ब्राह्मण होता तो एक बात थी। हालाँकि एक सिविलियन का किसी ब्राह्मण के पैरों पर सर रखना अचिंतनीय है। मैं अभी इस विस्मय में पड़ा हुआ था कि डिप्टी कमिश्नर ने सर उठाया और मेरी तरफ़ देख करके कहा, आपने शायद मुझे पहचाना नहीं। इतना सुनते ही मेरे स्मृति नेत्र खुल गए। मैंने कहा, आपका नाम कहीं सूर्य प्रकाश तो नहीं? जी हाँ, मैं वही आपका भागा शिष्य हूँ। बारह तेरह साल हो गए सूर्य प्रकाश ने मुस्कुरा करके कहा। अध्यापक लड़कों को भूल जाते हैं, पर लड़के हमेशा उन्हें याद रखते हैं। मैंने उसी विनोद के भाव से कहा, तुम जैसे लड़कों को भूल पाना तो असंभव ही है। सूर्य प्रकाश ने विनीत स्वर में कहा, उन्हीं अपराधों को क्षमा कराने के लिए मैं आपकी सेवा में आया हूँ। मैं सदैव आपकी खबर लेता रहता था। जब आप इंग्लैंड गए तो मैंने आपके लिए एक बधाई का पत्र लिखा, पर उसे भेज ना सका। जब आप प्रिंसिपल हुए तो मैं इंग्लैंड जाने के लिए तैयार था। वहाँ मैं पत्रिकाओं में आपके लेख पढ़ता था। जब लौटा तो मालूम हुआ कि आपने तो इस्तीफा दे दिया है और कहीं देहात में चले गए हैं। और इस ज़िले में आए हुए मुझे करीब एक साल से अधिक हुआ, पर इसका तो मुझे जरा भी अनुमान नहीं था कि आप यहाँ एकांत सेवन कर रहे हैं। इस उजाड़ गाँव में वैसे आपका जी लगता कैसे है? इतनी ही अवस्था में आपने वानप्रस्थ ले लिया। मैं नहीं कह सकता कि सूर्य प्रकाश की उन्नति देख करके मुझे कितना आश्चर्यमय आनंद हुआ। अगर वह मेरा पुत्र होता तो भी इससे अधिक आनंद न होता। मैं उसे अपने झोपड़े में लाया और अपनी राम कहानी मैंने कह सुनाई। सूर्य प्रकाश ने कहा तो फिर यह कहिए कि आपके ही एक भाई ने आपको विश्वासघात कर दिया।
मेरा अनुभव तो अभी बहुत कम है, मगर इतने ही दिनों में मुझे मालूम हो गया है कि हम लोग अभी अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना नहीं जानते। मिनिस्टर साहब से कभी भेंट हुई तो मैं उनसे पूछूँगा ज़रूर कि क्या यही इनका धर्म था। अरे भाई, उनका दोष नहीं है। संभव है कि इस दशा में मैं भी वही करता जो कि उन्होंने किया है। मुझे अपनी स्वार्थ लिप्सा की सजा मिल गई और उसके लिए मैं उनका ऋणी हूँ। बनावट नहीं, सत्य कहता हूँ कि यहाँ मुझे जो शांति है, वह और कहीं नहीं थी। इस एकांत जीवन में मुझे जीवन के तत्वों का वह ज्ञान हुआ, जो संपत्ति और अधिकारों की दौड़ में किसी तरह संभव नहीं था। इतिहास और भूगोल के पोथे चाट करके और यूरोप के विद्यालयों की शरण में जाकर के भी मैं अपनी ममता को न मिटा सका, बल्कि यह रोग दिन ब दिन और भी असाध्य होता गया। आप सीढ़ियों पर पाँव रखे बगैर छत की ऊंचाई तक नहीं पहुँच सकते। संपत्ति की अट्टालिका तक पहुँचने में दूसरों की ज़िंदगी ही सीढ़ी का काम करती है। आप कुचल कर के ही लक्ष्य तक पहुँच सकते हैं। वहाँ सौजन्य और सहानुभूति का स्थान नहीं है। मुझे ऐसा मालूम होता है कि उस वक्त मैं हिंसक जंतुओं से घिरा हुआ था और मेरी सारी शक्तियाँ अपनी आत्मरक्षा में ही लगी रहती थी। यहाँ मैं अपने चारों ओर संतोष और सरलता देखता हूँ। मेरे पास में जो लोग आते हैं, कोई स्वार्थ लेकर के नहीं आता और ना ही मेरी सेवाओं में प्रशंसा या गौरव की कोई लालसा है। यह कहकर के मैंने सूर्य प्रकाश के चेहरे की ओर गौर से देखा। कपट मुस्कान की जगह ग्लानी का रंग था। शायद वह यह देखने आया था कि आप जिसकी तरफ़ से इतने निराश हो गए थे, वह अब इस पद को सुशोभित कर रहा है। वह मुझसे अपने सदुद्योग का बखान कराना चाहता था। मुझे अब अपनी भूल मालूम हुई। एक संपन्न आदमी के सामने समृद्धि की निंदा करना कोई उचित काम नहीं। मैंने तुरंत ही बात पलट करके कहा, मगर तुम अपना हाल तो बताओ। तुम्हारी यह काया पलट कैसे हो गई? तुम्हारी शरारतों को मैं याद करता हूँ तो आज भी रोए खड़े हो जाते हैं, किसी देवता के वरदान के सिवा। और तो कहीं यह विभूति प्राप्त नहीं हो सकती थी। सूर्य प्रकाश ने मुस्कुरा करके कहा, आपका आशीर्वाद था। मेरे बहुत आग्रह करने पर सूर्य प्रकाश ने अपना वृत्तांत सुनाना शुरू किया। आपके चले जाने के कई दिन बाद मेरा ममेरा भाई स्कूल में दाखिल हुआ। उसकी उम्र कुछ आठ नौ साल से ज़्यादा नहीं थी। प्रिंसिपल साहब उसे हॉस्टल में लेते नहीं थे और मामा साहब उसके ठहरने का प्रबंध कर नहीं सकते थे। उन्हें इस संकट में देख करके मैंने प्रिंसिपल साहब से कहा कि उसे मेरे कमरे में ठहरा दीजिए। प्रिंसिपल साहब ने इसे नियम विरुद्ध बतलाया। इस पर मैंने बिगड़ करके उसी दिन हॉस्टल छोड़ दिया और एक कमरा किराए से लेकर के मोहन के साथ में रहने लगा। उसकी माँ कई साल पहले ही मर चुकी थी। इतना दुबला पतला, कमज़ोर और गरीब लड़का था कि पहले ही दिन मुझे उस पर दया आने लगी।
कभी उसके सर में दर्द होता था, कभी बुखार आता था और आए दिन कोई ना कोई बीमारी खड़ी रहती थी। इधर साँझ हुई और झपकियाँ आने लगी। बड़ी मुश्किल से भोजन करने उठता। दिन चढ़े तक सोया करता था और जब तक मैं गोद में उठा करके उसे बिठाना देता, उठने का नाम ही नहीं लेता था। रात को बहुधा चौंक करके मेरी चारपाई पर आ जाता और मेरे गले से लिपट करके सोता। मुझे उस पर कभी क्रोध नहीं आता था। कह नहीं सकता कि क्यों मुझे उससे प्रेम सा हो गया था। मैं जहाँ पहले नौ बजे सोकर के उठता था, अब तड़के उठ जाता था और उसके लिए दूध गर्म करता था। फिर उसे उठा करके उसके हाथ मुँह धुलाता था और नाश्ता कराता था। उसके स्वास्थ्य के विचार से नित्य उसे वायु सेवन करने को ले जाता था। मैं जो कभी किताब लेकर के न बैठता था, उसे घंटों पढ़ाया करता था। मुझे अपने दायित्व का इतना ज्ञान कैसे हो गया, इसका तो मुझे भी आश्चर्य है। उसे कोई शिकायत हो जाती तो मेरे प्राण नखों में समा जाते थे। डॉक्टर के पास में दौड़ता, दवाइयाँ लाता, मोहन की खुशामद करके उसे दवा पिलाता। सदैव यही चिंता लगी रहती थी कि कोई बात उसकी इच्छा के विरुद्ध ना हो जाए। इस बेचारी का यहाँ मेरे सिवा और कोई दूसरा नहीं था। मेरे चंचल मित्रों से यदि कोई उसे चिढ़ाता या छेड़ता तो मेरी त्योरियाँ बदल जाती थी। कई लड़के तो मुझे बूढ़ी दाई कह करके चिढ़ाते थे, पर मैं हंस करके टाल देता था। मैं उसके सामने एक अनुचित शब्द भी मुँह से नहीं निकालता था। यही आशंका होती थी कि कहीं मेरी देखा देखी यह भी खराब ना हो जाए। मैं उसके सामने इस तरह से रहना चाहता था कि मुझे अपना आदर्श समझे, और इसके लिए यह मानी हुई बात थी कि मैं अपना चरित्र सुधारूं। वह मेरा नौ बजे सोकर के उठना, बारह बजे तक मटर गश्ती करना नई नई शरारतों के मंसूबे बांधना और अध्यापकों की आँख बचा करके स्कूल से उड़ जाना, सब आप ही आप जाता रहा। स्वास्थ्य और चरित्र पालन के सिद्धांतों का मैं शत्रु था, पर अब मुझसे बढ़कर के उन नियमों का रक्षक दूसरा नहीं था। मैं ईश्वर का उपहास किया करता था, मगर अब पक्का आस्तिक हो गया था। वह बड़े सरल स्वभाव से पूछता, परमात्मा हर जगह होते हैं तो मेरे पास में भी होते होंगे? इस प्रश्न का मज़ाक उड़ाना मेरे लिए असंभव था। मैं उसे कहता कि हाँ, परमात्मा तुम्हारे, हमारे सबके पास में रहते हैं और हमारी रक्षा करते हैं। यह आश्वासन पाकर के उसका चेहरा आनंद से खिल उठता था। कदाचित वह परमात्मा की सत्ता का अनुभव करने लगता था। साल ही भर में मोहन कुछ से कुछ हो गया। मामा साहब दोबारा आए तो उसे देख करके चकित हो गए। आँखों में आँसू भर करके बोले कि बेटा, तुमने इसे जिला दिया, नहीं तो मैं तो निराश ही हो चुका था। इसका पुनीत फल तुम्हें ईश्वर देंगे। इसकी माँ स्वर्ग में बैठी हुई है, वो तुम्हें आशीर्वाद दे रही है।
सूर्यप्रकाश की आँखें उस वक्त भी सजल हो उठी थी। मोहन भी तुम्हें बहुत प्यार करता होगा। सूर्यप्रकाश के सजल नेत्रों में हसरत से भरा हुआ आनंद चमक उठा। वह बोला, वह मुझे एक मिनट के लिए भी नहीं छोड़ता था। मेरे साथ बैठता, मेरे साथ खाता, मेरे साथ सोता। मैं ही उसका सब कुछ था। आह, वह संसार में नहीं है, मगर मेरे लिए वह अब भी उसी तरह जीता जागता है। मैं जो कुछ हूँ, उसी का बनाया हुआ हूँ। अगर वह दैवीय विधान की भांति मेरा पथ प्रदर्शक न बन जाता तो शायद आज मैं किसी जेल में पड़ा होता। एक दिन मैंने उससे कह दिया कि अगर तुम रोज नहाओगे नहीं तो मैं तुमसे बात नहीं करूँगा। नहाने से वह न जाने क्यों जी चुराता था। मेरी इस धमकी का फल यह हुआ कि वह नित्य प्रातः काल नहाने लगा। कितनी ही सर्दी क्यों ना हो, कितनी ही ठंडी हवा चले, लेकिन वह स्नान अवश्य करता था। देखता रहता था कि मैं किस बात से खुश होता हूँ। एक दिन मैं कई मित्रों के साथ में थिएटर देखने चला गया। ताकीद करके गया था कि तुम खाना खा करके सो रहना। तीन बजे रात को जब मैं लौटा तो देखा कि वह बैठा हुआ है। मैंने उससे पूछा कि तुम सोए नहीं? बोला कि उसे नींद ही नहीं आई। उस दिन से मैंने थिएटर जाने का नाम नहीं लिया। बच्चों में प्यार की एक जो भूख होती है, दूध, मिठाई और खिलौनों से भी ज़्यादा मादक, जो माँ की गोद के सामने संसार की निधि का भी परवाह नहीं करते। मोहन की वह भूख कभी संतुष्ट न होती थी। पहाड़ों से टकराने वाली सारस की आवाज़ की तरह वह सदैव उसकी नसों में गूंजा करती थी, जैसे भूमि पर फैली हुई लता कोई सहारा पाते ही उससे लिपट जाती है। वही हाल मोहन का था। वह मुझसे ऐसा लिपट गया था कि पृथक न किया जाता था। और यदि पृथक किया जाता तो उसकी कोमल बेल के टुकड़े टुकड़े हो जाते। वह मेरे साथ में तीन साल रहा और तब मेरे जीवन में प्रकाश की एक रेखा डाल करके खुद अंधकार में विलीन हो गया। उस जीर्ण काया में कैसे कैसे अरमान भरे हुए थे। कदाचित ईश्वर ने मेरे जीवन में एक अवलंब की सृष्टि करने के लिए उसे भेजा था। उद्देश्य पूरा हो गया तो फिर वो क्यों रुकता? एक बार गर्मियों की छुट्टियाँ थीं और दो बार तो छुट्टियों में मोहन मेरे साथ में ही था। मामा जी के आग्रह करने पे भी वो घर नहीं गया था। अब की कॉलेज के छात्रों ने कश्मीर यात्रा का निश्चय किया और मुझे उसका अध्यक्ष बना दिया। कश्मीर यात्रा की अभिलाषा मुझे चिरकाल से थी। इसी अवसर को मैंने गनीमत समझा। मोहन को मामा जी के पास में भेज करके मैं कश्मीर चला गया। दो महीने के बाद मैं लौटा तो क्या देखता हूँ कि मोहन बीमार है। कश्मीर में मुझे बार बार मोहन की याद आती थी और जी चाहता था कि लौट जाऊँ। मुझे उस पर इतना प्रेम है, इसका अंदाज़ा मुझे कश्मीर जाकर के ही हुआ।
लेकिन मित्रों ने पीछा नहीं छोड़ा। उसकी बीमारी की खबर पाते ही मैं अधीर हो उठा और दूसरे ही दिन उसके पास में जा पहुँचा। मुझे देखते ही उसके पीले और सूखे चेहरे पर आनंद की स्फूर्ति झलक पड़ी। मैं दौड़ करके उसके गले से लिपट गया और उसकी आँखों में वह दूरदृष्टि और चेहरे पर वह अलौकिक आभा थी जो कि मंडराती हुई मृत्यु की सूचना देती है। मैंने आवेश से कांपते हुए स्वर में पूछा कि यह तुम्हारी क्या दशा है मोहन? दो ही महीने में यह नौबत पहुँच गई तुम्हारी। मोहन ने सरल मुस्कान के साथ में कहा, आप कश्मीर की सैर करने गए थे और अब मैं आकाश की सैर करने जा रहा हूँ। मगर यह दुख की कहानी कहकर के मैं रोना और रुलाना नहीं चाहता। मेरे चले जाने के बाद में मोहन इतने परिश्रम से पढ़ने लगा, मानो कि तपस्या कर रहा हो। उसे यह धुन सवार हो गई थी कि साल भर की पढ़ाई दो महीने में समाप्त कर ले और स्कूल खुलने के बाद में मुझसे इस श्रम का प्रशंसा रूप ही उपहार प्राप्त करे। मैं किस तरह से उसकी पीठ ठोकूँगा, शाबाशी दूँगा, अपने मित्रों से उसका बखान करूँगा। इन भावनाओं ने अपने सारे बालोचित उत्साह और तल्लीनता से उसे अभिभूत कर लिया। मामा जी को दफ्तर के कामों से इतना अवकाश ही नहीं मिलता था कि उसके मनोरंजन का कुछ ख्याल रख सकें। शायद उसे प्रतिदिन कुछ ना कुछ पढ़ते हुए देख करके वह दिल ही दिल खुश होते थे। उसे खेलता देख करके ज़रूर डांटते थे, मगर पढ़ते हुए देखते तो फिर भला क्या कह सकते थे। फल यह हुआ कि मोहन को हल्का हल्का ज्वर होने लगा, किंतु उस दशा में भी उसने पढ़ना नहीं छोड़ा। और भी कुछ व्यक्तिक्रम हुए, ज्वर का प्रकोप और भी बढ़ा, पर उस दशा में भी ज्वर यदि कुछ हल्का हो जाता तो फिर वो किताबें खोल करके पढ़ने लगता। उसके प्राण मुझमें ही बसे हुए थे। ज्वर की दशा में भी नौकरों से पूछता था कि भैया का पत्र आया, वह कब आएँगे। इसके सिवा उसे कोई दूसरी अभिलाषा नहीं थी। अगर मुझे मालूम होता कि मेरी कश्मीर यात्रा इतनी महँगी पड़ेगी तो उधर जाने का मैं नाम भी ना लेता। उसे बचाने के लिए मुझसे जो कुछ भी हो सकता था वह मैंने सब किया, किंतु बुखार टाइफाइड था। उसकी जान लेकर के ही उतरा। उसके जीवन के स्वप्न मेरे लिए किसी ऋषि के आशीर्वाद बनकर के मुझे प्रोत्साहित करने लगे। और यह उसी का शुभ फल है कि आज आप मुझे इस दशा में देख रहे हैं। मोहन की बाल अभिलाषाओं को प्रत्यक्ष रूप में लाकर के मुझे यह संतोष होता है कि शायद उसकी पवित्र आत्मा मुझे देख करके प्रसन्न हो रही है। यही प्रेरणा थी जिसने कठिन से कठिन परीक्षाओं में भी मेरा बेड़ा पार लगाया। नहीं तो मैं आज भी वही मंद बुद्धि सूर्यप्रकाश हूँ जिसकी सूरत भी आप नहीं देखना चाहते थे।
उस दिन से मैं कई बार सूर्य प्रकाश से मिला हूँ। वह जब इस तरफ़ आता है तो बिना मुझसे मिले हुए नहीं जाता। मोहन को अब भी वह अपना इष्ट देव समझता है। मानव प्रकृति का यह कैसा रहस्य है, जिसे मैं आज तक समझ नहीं पाया। तो यह थी प्रेमचंद जी की लिखी हुई एक बहुत ही प्रेरणादायक कहानी। इस कहानी में दो मुख्य चरित्र हैं। एक तो शिक्षक और दूसरा विद्यार्थी। जब पहली बार इन दोनों की ज़िंदगी आपस में टकराती हैं तो कुछ सर्कमस्टेंसेस अलग होते हैं। और दूसरी बार जब सेम चीज़ होती है तो सर्कमस्टेंसेस कंप्लीटली डिफरेंट होते हैं। जो सोचा हुआ होता है, जो एक्सपेक्टेड होता है, उसका कुछ ऑपोजिट ही हो जाता है। एक ऐसा विद्यार्थी जो कि बहुत ही उद्दंड था, जो बहुत ही शरारतें किया करता था, जिससे उसके शिक्षकों को कोई भी उम्मीद नहीं थी। वो किस तरह से एक बड़े पद पर पहुँच जाता है, क्योंकि उसके जीवन में एक मासूम सी प्रेरणा आ जाती है एक छोटे बच्चे के रूप में। शायद सफलता और असफलता के बीच में प्रेरणा ही वो एक ब्रिज है जो आपको असफलता से सफलता की ओर ले जा सकती है। बहुत ही इंस्पायरिंग कहानी है। वैसे आपको क्या इंस्पायर करता है? आपको किस चीज़ से प्रेरणा मिलती है? कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और बहुत अच्छी कहानी थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। अगली कहानी में फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।